कोरोना के कहर के बीच देश में म्यूकरमाइकोसिस यानी ब्लैक फंगस का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। कोरोना के बाद अब हर कोई इसकी चपेट में आ रहा है। ऐसे में अब तक देश के अलग अलग हिस्सों में ब्लैक फंगस के 8,848 मामले सामने आ चुके हैं। इसी बीच कई राज्यों ने ब्लैक फंगस को महामारी भी घोषित कर दिया। इसके बढ़ते मामलों को देखते हुए अस्पताल में इस्तेमाल की जाने वाली एंटी फंगल दवा एम्फोटेरिसिन बी की डिमांड बढ़ती जा रही है। ऐसे में सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को एम्फोटेरिसिन बी की कुल तेईस हज़ार छः सौ अस्सी अतिरिक्त वाइल आवंटित किए गए हैं, जिसकी जानकारी रसायन और उर्वरक मंत्री डीवी सदानंद गौड़ ने दी है। आपको बता दें कि इससे पहले दिल्ली हाई कोर्ट ने केंद्र सरकार को सुझाव देते हुए कहा था कि वो देश में बढ़ती हुई मांग को पूरा करने के लिए इंटरनेशनल स्तर पर दवा की खरीदी करे। जानकारी के अनुसार ब्लैक फंगस के बढ़ते मामले ने टेंशन बढ़ा दी है। ऐसे में एक के बाद एक राज्य इसके खतरे को देखते हुए इसे महामारी घोषित कर रहे हैं। बीते दिन ही यूपी ब्लैक फंगस को महामारी घोषित करने वाला सातवां राज्य बना। इसके अलावा लखनऊ में अब तक करीब 100 मरीज का इलाज चल रहा है। वहीं नोएडा में दो दर्जन के करीब केस सामने आए हैं। महाराष्ट्र में म्यूकरमाइकोसिस के 1500 से ज़्यादा मामले हैं और इसके कारण 90 मौत हुई है। गुजरात में इसके एक हज़ार एक सौ तिरसठ मामलों का पता चला है और इकसठ लोगों की मौत हुई है। मध्य प्रदेश में 575 मामले और 31 मौत हो चुकी है। हरियाणा में दो सौ अड़सठ मामले सामने आए हैं, जिसमें म्यूकरमाइकोसिस के कारण आठ मौत हुई है। राष्ट्रीय राजधानी में म्यूकरमाइकोसिस के 203 मामले दर्ज किए गए हैं और इसके कारण एक मौत हुई है। उत्तर प्रदेश में एक सौ उनसत्तर मामले दर्ज किए गए, आठ मौतें हुई हैं। बिहार में 103 मामले आए और दो मौत दर्ज की गई। छत्तीसगढ़ में 101 लोगों में ब्लैक फंगस का लक्षण पाया गया और इससे राज्य में एक व्यक्ति की मौत भी हो गई। कर्नाटक में संतानवे मामले सामने आए हैं। आधिकारिक आंकड़ों में किसी की मौत नहीं हुई है। तेलंगाना में 90 मामलों का पता चला है और 10 मौत भी दर्ज की गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.